नमस्ते डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका PT education चैनल पे। मैं हूं Gaurav Chopra और आज हम dollar की वीकनिंग के ऊपर बात करने वाले हैं। The anomaly of weak dollar, right? So किन किन को पता है कि एनोमली का मतलब क्या है? कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ। अब हाल ही में आपने देखा ही होगा कि रुपया dollar के मुकाबले मजबूत हो रहा है, यानी रुपया dollar के मुकाबले अप्रिशिएट हो रहा है, स्पेशली अगस्त के महीने में। तो इसके क्या मेजर कारण रह चुके हैं? dollar बाकी किन किन करेंसीज के मुकाबले अप्रिशिएट हुआ है एंड किन किन करेंसीज के मुकाबले डिप्रिशिएट हुआ है, और इसके भी क्या क्या मेजर कारण रहे हैं, इन सभी के बारे में हम चर्चा करने वाले इस सेशन में। So I try to make it very easy for you to understand and interpret the past movements of dollar with respect to other currencies, as well as we will be talking about the smooth appreciation of rupee so far. ठीक है, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आते हैं रुपी की डायनेमिक्स पे। रुपया हाल ही में कैसे परफॉर्म किया है। अगर हम सीधे इस ग्राफ को देखें तो हमें साफ-साफ नजर आता है कि रुपी की वैल्यू वहां से बड़ी है। इस चार्ट में जो डाउनवर्ड ट्रेंड है, इसका मतलब होता है कि रुपया dollar के मुकाबले मजबूत हुआ है। जैसे ये अगस्त के महीने के शुरुआत में ये 75 के करीब था, यानी वन dollar is 75 rupees, but फिर ये पीरियड में dollar की वैल्यू डिप्रिशिएट होने लगी और सितंबर तक ये अपने सबसे वीकेस्ट पॉइंट तक आ गया था, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब इसका पहला मेजर रीजन निकल के आता है कि इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व्स बढ़े हैं, यानी हमारे पास टोटल रिजर्व्स, dollar रिजर्व्स वो over the course of time बढ़ा है। जैसे कि आप इस ग्राफ में देख सकते हो, इंडिया के रिजर्व्स में एक अपवर्ड ट्रेंड रहा है। एज ऑफ ट्वेंटी अगस्त 2020 इंडिया के dollar रिजर्व्स करीब 537.55 बिलियन डॉलर्स है। तो ये इतना कैसे बढ़ा है? सबसे पहले आप ये समझ लो कि dollar इंडिया में कैसे आता है। पहला एफडीआई से आता है, यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, है ना, यानी जो बाहर की कंपनीज डायरेक्टली इंडिया में इन्वेस्ट करती है या इंडियन कंपनीज में इन्वेस्ट करती है, उसे एफडीआई कहा जाता है। दूसरा तरीका होता है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स, उससे भी dollar इंडिया में आता है। एफपीआई मतलब शेयर्स, बॉन्ड्स वगैरह, इन सब में फॉरेन इन्वेस्टर्स इंडिया की कंपनीज या इंडिया के गवर्नमेंट बॉन्ड्स में पैसा लगाते हैं। एंड और भी बाकी के तरीके होते हैं जो dollar इंडिया में आता है, जैसे फॉरेन रेमिटेंसेस, यानी बाहर के जो इंडियंस है वो अपनी फैमिली को यहाँ पे घर पे पैसे भेजते हैं। और dollar एक्सपोर्ट से भी आता है, है ना? अगर कोई चीज बाहर हम एक्सपोर्ट करेंगे तो उसके इन रिटर्न हमें dollar मिलेंगे। तो इंडिया में dollar इस तरीके से आते हैं। तो जब इंडिया में dollar आता है तो इसके डायनामिक्स आरबीआई कंट्रोल करता है, यानी आरबीआई चाहे तो dollar जो आया है बाहर से वो उसे खरीद सकता है एंड इन रिटर्न मार्केट में रुपया छोड़ सकता है या पंप कर सकता है। तो इससे क्या होगा, अगर आरबीआई बाहर से आने वाला dollar खरीद लेगा एंड इन रिटर्न मार्केट में रुपया पंप करेगा तो इससे रुपी की वैल्यू dollar के मुकाबले डिप्रिशिएट होगी, है ना। अब ये आरबीआई मेजरली एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करने के लिए करता है, क्योंकि अगर रुपया डिप्रिशिएट होगा तो एक्सपोर्टर्स को फायदा है, देश में ज्यादा dollar आएगा, है ना। अब कमेंट सेक्शन में बताओ कि इंडिया के रीसेंट नंबर के अनुसार एक्सपोर्ट्स कितने रहे। अब एक और रीजन निकल के आता है जहां पे आरबीआई मार्केट से dollar खरीदता है, क्योंकि शायद आरबीआई को अपने रिजर्व्स बढ़ाने पड़ते हैं, फॉरेक्स रिजर्व्स यानी dollar रिजर्व्स। आज के तारीख में dollar रिजर्व्स इंडिया के 537.55 बिलियन डॉलर्स है, जो टोटल 12 मंथ्स का इंपोर्ट कवर देता है, यानी हम 12 महीने तक हमारे कंट्री में हम इंपोर्ट कर सकते हैं। तो ये dollar रिजर्व्स के वजह से एक भरोसा बैठता है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में इंडिया जैसे इमर्जिंग इकोनॉमीज पे। एंड फर्स्ट क्वार्टर की बात करें तो आरबीआई ने total 13 billion dollars of forex खरीद लिए in order to stabilise the exchange rate, यानी रुपया dollar के मुकाबले इतना भी वोलेटाइल ना हो कि एक्सपोर्ट्स और बाकी के जो एंटिटीज है उन्हें फाइनेंशियली एंड इकोनॉमिकली चोट पहुंचे। अगर वोलेटाइल है मतलब एक dollar कभी 65 हो जाता है, कभी 75 हो जाता है, तो बिजनेस तो बिगड़ सकते हैं ना। अनसर्टेनिटी की वजह से क्या पता कल को dollar कितना हो जाए। एंड किसे अनसर्टेनिटी पसंद है? कोई भी बिजनेस यही देखेगा कि हमारे बिजनेस के रेवेन्यू स्टेबल होने चाहिए, कुछ हद तक सर्टन होने चाहिए। अब ये साल के पहले चार महीने की बात करें तो इंडिया के oil and non oil imports कम रहे हैं, बिकॉज इंडिया में इकोनॉमिक ग्रोथ स्लो थी। ये कोविड के पहले की बात है, like Jan to March and then April में तो बेशक लॉकडाउन के कारण ओवरऑल इकोनॉमी तो बंद ही थी और बहुत ज्यादा चोट पहुंची है। तो मोटा मोटा इसके कारण इंडिया का ट्रेड डेफिसिट कम रहा है अगर हम पिछले सालों के मुकाबले बात करें तो। अब ट्रेड डेफिसिट मतलब इंपोर्ट्स एक्सपोर्ट से ज्यादा है, तो जितना ज्यादा ट्रेड डेफिसिट होगा उतना कम dollar आएगा कंट्री में। एंड अगर ट्रेड डेफिसिट कम हो रहा है यानी इंपोर्ट्स एक्सपोर्ट्स के मुकाबले घट रहे हैं, तो dollar ज्यादा बचा रहेगा इंडिया के पास। इंपोर्ट करने पे तो dollar ही खर्चने पड़ते हैं ना। तो इस बार इंडिया ने dollar कम खर्चे एंड इवेंचुअली ये हमारी एक्सचेंज रेट पे असर पड़ा। बात समझे? इसीलिए रुपया dollar के मुकाबले मजबूत होता दिख रहा है। अब ये जो हमने रुपए के बारे में देखा ये सब फंडामेंटल फैक्टर्स थे। अगर हम एक्सोजीनियस फैक्टर्स की बात करें मतलब इंटरनेशनल मार्केट्स की, तो पिछले कुछ टाइम से dollar अपने आप में ही बहुत वोलेटाइल और वीक रहा है।
तो इसके वजह से dollar बाकी करेंसीज पे बहुत बड़े स्तर पर इंपैक्ट कर रहा है। अगर हम सिर्फ यूरो की बात करें तो सिर्फ जुलाई और अगस्त के बीच में टोटल एनुअलाइज्ड डेली वोलेटिलिटी 6% निकल के आ रही है। अगर हम इस ग्राफ को ध्यान से पढ़ें तो हमें साफ-साफ dollar की वोलेटिलिटी यहाँ पे नजर आती है। ये यहाँ से ऊपर गया था, फिर नीचे की तरफ आया एंड अगेन ये ऊपर बढ़ा। उसके बाद दो दिन के अंदर इसका फ्री फॉल यहाँ पे देखने को मिल रहा है, समझे? फिर थोड़ा बढ़ के ये ऑलमोस्ट अपने वही लेवल पे आ गया जहां पे वो अगस्त के महीने के शुरुआत में था। अगस्त के स्टार्ट में ये 1.1811 था, ये देख रहे हो, एंड अगस्त एंड में ये 1.1893 बना, यानी सिर्फ 0.0082 की बढ़ोतरी। देख रहे हो कितने कम लेवल पे ये बढ़ा है, बट पूरे महीने ये बहुत ऊपर नीचे ऊपर नीचे हुआ है, यानी ये वोलेटाइल बहुत रहा है। अब dollar की वोलेटिलिटी तो हमने देख ली, पर ये वोलेटाइल क्यों हुआ आइए समझते हैं। तो यूएस की जीडीपी ग्रोथ रेट की एक्सपेक्टेशन बहुत कम थी, इनफैक्ट अभी भी कम है। यूएस में जैन टू मार्च की जीडीपी ग्रोथ रेट की बात करें तो ये माइनस नाइन पॉइंट जीरो नाइन परसेंट निकल के आया है, यानी 9.09% से कॉन्ट्रैक्ट किया है यूएस की economy. And real GDP growth rate करीब 5% से कॉन्ट्रैक्ट कर गई थी। अगर हम सेकेंड क्वार्टर की बात करें तो ये नंबर 31.7% था, यानी यूएस की जीडीपी 31.7% से कॉन्ट्रैक्ट कर गई थी अगर हम अप्रैल में जून की बात करें तो। अगर हम यूएस की ट्रेड डेफिसिट की बात करें तो इसने भी बहुत भारी मात्रा में dollar की कमजोरी में अपना योगदान दिया है। यूएस का ट्रेड डेफिसिट जैसे कि आप इस ग्राफ में देख सकते हो, जुलाई में ये करीब 63.6 बिलियन डॉलर्स था। अगर हम पिछले महीने के मुकाबले यानी जून के महीने में देखें तो ये नंबर 53.5 बिलियन डॉलर्स था, तो ये बेशक बढ़ा है। एंड ये ग्राफ में ये साफ-साफ दिखाई पड़ रहा है, ट्रेड डेफिसिट यूएस का बढ़ते चला जा रहा है। If you try to look at the data from March to June, trade deficit बढ़ने के कारण भी dollar अपनी वैल्यू खो देता है एंड वो बाकी करेंसीज के मुकाबले वीक दिखाई पड़ता है। तीसरा मेजर कारण निकल के आ रहा है कि कोविड की सिचुएशन अमेरिका ने बहुत इनएफिशिएंटली हैंडल की है। पूरे विश्व में यूएस सबसे ऊपर है अगर हम कोविड के टोटल केसेस की बात करें तो। करीब 60 लाख से ज्यादा कोविड केसेस यूएस में आज की तारीख में है। भारत आज तीसरे नंबर पर ही करीब 39 लाख पे है। तो ये साफ-साफ दर्शाता है कि इन कंट्रीज से कोविड पेंडेमिक कंट्रोल नहीं हो पाया है और इसकी वजह से बिजनेसेस पे बहुत मेजर असर आया है। बात समझे? अगला रीजन dollar के वीक एंड वोलेटाइल को निकल के आता है कि अनसर्टेनिटी टुवर्ड्स इलेक्शन।
अब जो नवंबर में यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होने वाले हैं उसमें बहुत अनसर्टेनिटी है, ट्रंप वापस आएगा या नहीं, क्योंकि बहुत बड़े स्तर पर ट्रंप की तरफ से ये पेंडेमिक को लेके मिसमैनेजमेंट हुआ है। अगला है यूरोजोन में सेंटीमेंट स्ट्रांग होते दिख रहा है। जर्मनी, यूके, फ्रांस वगैरह इन सब कंट्रीज में कोविड के केसेस यूएस से रिलेटिवली कम है एंड इनकी इकोनॉमीज में लॉकडाउन खुल चुके हैं, यानी लिफ्ट कर दिए, तो धीरे-धीरे रिवाइवल के साइंस भी दिख रहे हैं। Not that growth is positive in these economies, but US के कंपैरिजन से तो सिचुएशन वहां पे थोड़ी बेहतर ही है। And the last reason would be the Fed announcing about its stance towards inflation. US Federal Reserve ने हाल ही में अनाउंस किया है कि यूएस इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए ऐसे स्टेप्स भी लिए जा सकते हैं जहां पे inflation पॉलिसी चेंज कर दी जाएगी। यूएस में inflation टारगेट 2% का रखा है, लेकिन अब और ज्यादा फ्लेक्सिबल पॉलिसी inflation को लेके अपनाया जाएगा, जिसमें एवरेज inflation टारगेटिंग की जाएगी एंड इवेंचुअली inflation बढ़ेगा, though for a temporary basis but still ये बढ़ेगा एंड इसीलिए dollar इसके कारण वीक और वोलेटाइल हुआ है। समझे? अब मैंने ये दो ग्राफ लगा दिए जो बताते हैं कि dollar के मुकाबले कौन सी कौन सी करेंसीज अप्रिशिएट हुई है, कौन सी करेंसीज डिप्रिशिएट हुई है। अगर हम पहले इस ग्राफ को देखें जिसमें इन करेंसीज ने dollar के मुकाबले अप्रिशिएट की है अगस्त के महीने में, तो यहाँ पे रिंगिट ने सबसे ज्यादा बढ़ोतरी दिखाई है, करीब 1.65% की। अब कौन-कौन जानता है रिंगिट किस मुल्क की करेंसी है? कमेंट सेक्शन में बताओ। इनफैक्ट ये सभी करेंसीज की कंट्री ओरिजिन कमेंट सेक्शन में बताओ। If you talk about rupees, Indian rupee यहाँ पे 1.22% का एप्रिसिएशन दिखाया अगस्त के महीने में। युआन ने 1.46% का दिखाया है, पेसो ने 1.1, ऑस्ट्रेलियन dollar ने 0.75% एंड यूरो ने 0.51। अगर हम डेप्रिसिएशन के ग्राफ की बात करें, यानी जो करेंसी इस dollar के मुकाबले सबसे ज्यादा डिप्रिशिएट हुई है, वो है ब्राजील की रियल करेंसी जो 7.4% से डिप्रिशिएट हुई है। उसके बाद आता है lira, rouble, peso, rand, yen, रुपया, Taiwan dollars and Hong Kong dollars. अभी यहाँ पे भी now I want you guys to comment down below कि कौन सी कंट्रीज में इनमें से कौन सी कौन सी करेंसीज यूज होती है। Now if we try to understand the possible movement of rupee in future against dollar, तो ये अगेन एफपीआई, एफडीआई एंड बाकी के जो तरीके हैं dollar रिजर्व्स आने के, वो बहुत मायने रखता है। एंड अगेन आरबीआई अगर चाहे तो आज भी वो मार्केट में dollar पंप कर सकता है, रुपया को खरीद सकता है एंड then dollar की वैल्यू रुपए के मुकाबले डिप्रिशिएट होगी। या तो वो dollar खरीद सकता है एंड इन रिटर्न रुपया मार्केट में पंप कर सकता है ताकि रुपया डिप्रिशिएट कर जाए। So it totally depends on What level RBI would intervene in the market for managing the liquidity of the currencies. Well, तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। कैसा लगा ये सेशन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। If you like this video, make sure you hit that like button, share this video with your friends, colleagues, और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। We now come to an end to this session. Here are some useful resources for you from PD family. Make use of these. उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा। नमस्ते, जय हिंद।